काले ने सब को अंग लगा कर काले रंग में रंग डाला गोपुल की गलियों का ग्वाला चड़ती कला जिन्दा हुआ देखिए मकसद तो यह है कि इस महिने को 20 मई से लेके 20 जून तक हमारी पार्ट आप मेरे गाओं में आई हो मेरे प्रात्ती करूं बापता स्कूल में जाकर देखो कि साब स्पाई के कितनी दुर्गती है श्तु शानी जी के बच्चे या पोते-पोती या जो दिधोती भी गौर्मिट श्कूल ना पढ़ ए आज हमारे साथ फ्रेम में मुझूद है कालासो सैने जी जो पूरव संसद रहे है कुर से तर से और गाम बुड़ा खेटा की जानागे मकसद के थाने का सैने साथ नमस्कार सबसे पहले चड़ता हर्याना पूर मेरे गाम में पहुंचे आप स्वाग्द करते हैं देखिये मकसद तो यह है कि इस महिने को 20 मई से लेके 20 जून तक हमारी पार्टी परचार परसार महिने के रूप में मना रही है कि पार्टी की जो भी पॉलीसीज है पार्टी ने जो भी जन कल्याण के कार्या किये हैं लोगों के लिए उनका परचार परसार करें और मैं तो पहले यहां से सांसद रही उस नात्ते भी मेरा यहां लोगों के बीच में आना फर्ज बनता है, बीच में भी आती रही, पर आप थोड़ा सा महिलाओं से भी खास तोर पर मैं बैठ के बाद चीत कर रही हूँ, जैसे यहां पर तपस्वी जी तपस्या भी कर रहे हैं, हमारे गिरी जी महाराज, तो चां जीनिकी से पहले आम है, सोशल एक्टिविस्ट एंड रिलीजिस पर्सन, फस्ट पॉल, देन पॉलिटिशन, थर्ड नमबर के, एक मेरा स्वाल है, ज्यादा बड़ा नहीं है, बच्चों को भीश्या लेका है, क्योंकि बच्चे देश का गोर्व हैं, बच्चे अपना बड़े मालिक बेठे हैं, उनका भी थोड़ा ध्यान देऊ, आप मेरे गाउं में आई हो, मेरे प्रात्ना भी करूंगा, आप स्कूल में जाके देखो कि साफ स्वाई की कितनी दुर्गती है, दस साल से तो स्वाई करम चारी नहीं है, जी स्कूल में, और आप भाजपा की भगवान कर आपने टिक्ट में लाए और आप अच्छे काम भी करो, कोई नहीं मैं इस पर ध्यान दोंगी पूरा, क्योंकि शिक्षा पे तो सरकार बहुत ज्यादा ध्यान देरे सार्फ, शिक्षा भियान के तहतो करोणों रुपया सरकार ने विया करा है, पाता नहीं आप आपकी ठीक है, क्योंकि धार मिक्ता भी ना हमारे देश की संस्कृति को जिंदा रखना भी, गौरम में इस संस्कृति जिस पे पूरा दुनिया हमें जागत गुरू कहती है, उसको लाइव रखना भी बहुत सरकार का या लोगों का फर्ज है हम सब का, लेकिन जो शिक्षा है, वो भी एक बेस है, इसके बगएर भी इनसान का उठान नहीं हो सकता, इसमें सरकार बहुत पैसा खर्च कर रही है, यहाँ पर क्यों ऐसा है, इसका पता करके मैं करवाँगी, अगर किसी का ठीक ठाक सब यहों थैने जी, उस नस्रम मैप सूस हो है, कि मेरा बालक सरकार स् गरीब मजदूर हैं, जो छोटे-छोटे किसान है, उन्हें के बालक स्कूल में जावे हैं, व्याईपी के जन्द नहीं है, और हर्याना सरकार, सत्ता में आप भी लोग भी रही हो, ऐसी स्कूल आपने क्यों नहीं बनाए, कि बच्चे या पोते-पोती या जियोती-जियोत भी गर्मिट स्कूल नहीं पड़ है, ऐसी स्कूल क्यों नहीं बनाए, अलत घर्याना में? व्यवस्था के उपर ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया, लेकिन जब से बीजेपी की सरकार बनी, उन्होंने व्यवस्था को स्ट्रॉंग करने में, पावर्फुल बनाने में कहीं कोई कसर नहीं छोड़ी, अन्तुद्या जैसी स्कीमों के मादम से आखिरी पंक्ती में स्कीमों का चलो, जो भी है सिस्टम में छोटी मोटी कहीं कोई कमजोरी रहे गए होगी, उसको और ज्यादा दुरुस्त करने का काम करेंगी, जैसे जनता MP MLA बना देती है, यह हमारा कैथल शे लिलाराम गुजर विधायक है मोखे का, जनता ने बना दे जनता काम है जिताना और जनता उनके पास काम लेके भी जावेगी, तो कोई भी बनो चाही है, फिर बाद में भी कहा देंगी, जनता जाके चलावेगी, यह निसमझबान दी, नहीं कोई बात नहीं, ऐसी बात तो नहीं है, चल रही है सब की, ऐसी बात ने लिलाराम भी अच्छे काम कर रहे है, जी बिलकुल ये बाते हैं कि मारे दो चल दीनी है, कारण क्या है, नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं, मेरे तो नोटिस में ऐसी बात आई नहीं, चलो आगे ध्यान रखेंगे, और जादा, आप MP बन जो जनता अपना जित्यावी दे वाए, यह स्वाल तो नहीं हो जाएंगे, जो इमारे दो चल दीनी है, नहीं नहीं चलानी तो मन आवा है, अच्छी तरह, अब मेरे जादा चलाने थे ही कहीं बार लोग खिज आते थे, और काम करने से, करमतता से कहीं लोगों को नेताओं को गुस्स अभी आ जाता था, आज पर ही जिने भी खुद कहा था, कि यह इन चलाने शाहरी तो मेरे जाने से, जाने अब मेरे जाता है, शाचिए ऐसी कोई बात है, ताइम देते हैं, हमारी सरकार बहुत सैंशील है, वह बहुत बहुत, बहुत करते हैं, तरह लिए को दिमय के बैठी गया, जी MP था, वह कौन सा, कौन सा, रुक पर देखें, तरह हैं, कि यह काम हमारी सरकार ने पूरी जूट दे रखिया हर हलके का समान विकास आप कों करवाता है जहां हमारा आमेले भी नहीं समान रूप से विकास करवाया जा रहा है कैथल में तो बहुत बुरा हाल है आपका विधायक भी है कैथल से ची का जो रोड है नहीं लोग यह कह रहे हैं जो बाजपा जजपा की सरकार हर्याना तो जावेगी ना तब आम नहीं मोट सैकल नहीं गाड़ी तब लेका हूए क्योंकि खट इतने बड़े बड़े हैं ले आ आएंगे वो भी करवा रहे होंगे कोशिश कर रहे होंगे पर चलो बन जानी चाहिए थी उसमें कहां कोई किसी क्या कम्यूनिकेशन गैप रहा या क्या रहा लोगों को भी उस रोड का सर्वे कर रहे था जी एक सरदार जी थे पंजाब से आई थे उन्होंने पता है क्या मुझे मौगा मिला ना मैं जिरूर रोग काटूंगी मैंने करे थे काम अपनी गाडियों में लेके जाती थे और फिर छोड के भी जाती थी लोगों को घर तक पहुचाती थी खाना भी खिलाती थी कोई बुखा भी ना मेरा वर्ट कर रहे जा इतना द्यान करती थी साल की ब अगले बार भी आप गुमरा ना हो करके बीजेपी की ही सरकारों को लेकर की आई ना संगे की ना संगे आग भाए नत्खट बड़ा नंद लाला गोरे से हो गया काला काल ने सब को अंग लगा कर काल रंग में रंग डाला गोकुल की गलियों का ग्वाला नत्खट बड़ा नंद लाला गोरे से हो गया काला लो चंदन काटी का लगा दो मोहन को मन मोहन बना दो मोर मुकट इसको पहना दो मोर मुकट इसको पहना दो देता है धम की तोड़के मट की माखन चुराने वाला गोकुल की गलियों का लाला लेवाई के लाशों सेड़े जितनी बड़िया संसती उतनी बड़िया शिंग्र भी हैं अन्त में चड़ता हर्याना देखना ले सारे दर्शकाना सोनु अजय बुड़ा खेड़ा की प्यार बोरी मिठी मिठी राम राम जैजवान जैक्सान अज़ता रहे और आपी पत्त्र कारी तभी चड़ती रहे हैं अबाद ज़ती कला जिंदा वाद जैबाद अच्छा धन्यवाद दीदी जीचे ठीके ठीके आप खोड़ी सा मारे कानी भी सोच लिए भी जोचाने बुरा मांका सोजने बता ही विए अबाग बेरी